Hello and welcome, great online academy में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है MD Sami. Revision booster series में आज हम लोग PHYSICS के क्वेश्चंस को करेंगे, साथ ही कुछ फैक्ट्स को भी जानेंगे, क्योंकि ये ज़रूरी नहीं है कि जो क्वेश्चंस हम लोग पढ़ के जाते हैं वही एज it is questions पूछा जाए। कॉन्सेप्ट से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चंस, कई तरह के क्वेश्चंस बनते हैं तो वो घुमा के भी क्वेश्चंस को देते हैं। तो हमें हर वो क्वेश्चंस के लिए प्रिपेयर होना है, तो हमें कॉन्सेप्ट अच्छे से पता होना चाहिए। कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तभी हम हर पॉसिबल क्वेश्चंस का आंसर दे सकते हैं और एग्जाम में अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। जो बच्चे NTPC CBT-2 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, रिवीजन कर रहे हैं, उन लोग के लिए रिवीजन बूस्टर्स हम इसी तरह से लाते रहेंगे। और जो ग्रुप डी के बच्चे हैं वो जो प्रिपरेशंस कर रहे हैं उनके लिए भी ये बहुत ही फायदेमंद है ये रिवीजन बूस्टर सीरीज। तो अगर आप लोग इसी तरीके का रिवीजन बूस्टर चाहते हैं डेली, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरे द्वारा दी गई हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जो सबसे पहला क्वेश्चन है, the sensitivity of a potentiometer can be increased by which of the following method. एक विभव मापी की संवेदनशीलता को निम्नलिखित में से किस विधि द्वारा बढ़ाया जा सकता है? इसका आंसर है both B and C are correct, यानी कि decreasing the current in the main circuit. तो सेंसिटिविटी में हम लोग क्या करते हैं बच्चों कि मेनली करंट को डिक्रीज करते हैं। सेंसिटिविटी का मतलब होता है वो छोटी से छोटी मात्रा जिसको हम लोग नाप सकते हैं, यानी कि कितनी संवेदनशीलता है पोटेंशियोमीटर के अंदर। तो वोल्टेज की सेंसिटिविटी को इंक्रीज करने के लिए हमें क्या होगा कि रेसिस्टेंस को बढ़ाना होगा। आप इनडायरेक्टली जो रेसिस्टेंस को बढ़ाइए, यानी कि लेंथ ऑफ वायर को इंक्रीज कर दीजिए, या फिर मेन सर्किट का जो करंट है जहां पे आपको मेजर करना है उसे डिक्रीज कर दीजिए। अगला क्वेश्चन है, spoon appears to be bend in a beaker full of water, this happen due to which of the following phenomena. चम्मच पानी से भरे बीकर में मुड़ा हुआ प्रतीत होता है, यह निम्नलिखित में से किस घटना के कारण होता है? इसका आंसर है रिफ्रैक्शन। तो उसी की वजह से लाइट जब डेंसर मीडियम में जाता है, यानी कि जब वाटर में जाएगा तो वो नॉर्मल की तरफ बेंड होगा, यानी कि अपने पास से थोड़ा सा बेंड हो जाएगा। जैसे आप यहाँ पिक्चर में देख रहे होंगे कि जैसे ही लाइट ये पड़ रहा है ये नॉर्मल की तरफ बेंड हो रहा है, यानी कि झुक रहा है थोड़ा सा। इसी वजह से चम्मच आप जब पानी में डालेंगे तो वो जो है बेंड नजर आएगा। और भी अगर एग्जाम्पल आप देखेंगे तो जो अगर आप बाल्टी से भरे हुए पानी को ऑब्जॉर्ब करें तो वहाँ क्या होता है बच्चों कि जो पानी का जो बाल्टी का सतह है, नीचे का जो पोर्शन है वो लगेगा कि ऊपर आ गया, यानी कि ऊपर दिखेगा आपको। तो ये सिर्फ हमारे लाइट की वजह से होता है। तो लाइट अपने पाथ जो है वो बेंड यानी कि भटक जाता है। तो डेंस, जब भी रेयर से डेंसर मीडियम में जाएगा लाइट तो वो नॉर्मल के तरफ बेंड होगा, यानी कि नॉर्मल के तरफ झुकेगा। और जो है जब वो डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम में निकलेगा तब वो नॉर्मल से अवे बेंड होगा, यानी कि अब वो फ्री स्पेस में आ गया है जैसा उसको चाहिए, तो वो क्या होगा, नॉर्मल से थोड़ा सा अवे यानी कि दूर जाएगा। अगला क्वेश्चन है, Which of the following device converts a low voltage alternating current into a high voltage alternating current? निम्न में से कौन सा उपकरण लो वोल्टेज अल्टरनेटिंग करंट को हाई वोल्टेज अल्टरनेटिंग करंट में बदलता है? इसका आंसर है ट्रांसफार्मर। तो ट्रांसफार्मर क्या होता है बच्चों? ट्रांसफॉर्म करना। तो ट्रांसफार्मर एक स्टैटिक डिवाइस है, यानी कि कोई भी मूवमेंट नहीं होता है, ये सभी जानते हैं। उसके अंदर कई सारे इसके इस्तेमाल हैं। जो हाई वोल्टेज आता है हमारे पास जो सब स्टेशनों में, वहाँ पे लो वोल्टेज में कन्वर्ट करके फिर हमें सप्लाई किया जाता है। तो ये हाई वोल्टेज को भी लो वोल्टेज में कन्वर्ट कर, किया करता है और लो वोल्टेज को भी हाई वोल्टेज में। जैसे हम लोग स्टेबलाइजर का इस्तेमाल घरों में करते हैं, गाँव में क्या होता है कि लो वोल्टेज आता है तो हमें स्टेबलाइजर रखना पड़ता है ताकि वो वोल्टेज को हम लोग मेंटेन कर सकें। तो वहाँ पे हम लोग हाई वोल्टेज और low voltage to high voltage का इस्तेमाल करते हैं, तो ट्रांसफार्मर वहाँ लगाते हैं। जैसा कि आप इस पिक्चर में देख रहे होंगे कि यहाँ पे जो है 20 टर्न्स है, यानी कि 20 नंबर्स ऑफ टर्न है, और जो इनपुट है हमारा 1000 वोल्ट है और जो करंट है वो 4 एम्पियर है। तो 4 एम्पियर का करंट है, 1000 वोल्ट है, हमें इसे हाई वोल्टेज करना है यानी कि 5000 वोल्ट करना है। तो 5000 वोल्ट करने के लिए 1000 से पाँच, पाँच गुना जाना है। तो आप ये दिमाग लगाइए कि 20 टर्न है प्राइमरी वाइंडिंग में, तो 5 गुना करने के लिए 5 दूना 10, यानी कि हमें 100 टर्न सेकेंडरी वाइंडिंग में करना होगा। उसी हिसाब से करंट जो है वो भी 5 गुना कम हो जाएगा, यानी कि 5 से आप उसको डिवाइड करेंगे तो करंट जो है 0.8 एम्पियर यहाँ पे आएगा। करंट जो है, जैसे ही आप वोल्टेज को इंक्रीज करेंगे करंट वोल्टेज 5 गुना बढ़ेगा और करंट जो है 5 गुना कम होगा। इसी तरीके से इसका उल्टा करने से वोल्टेज हम लोग बढ़ा सकते हैं और करंट भी उसी हिसाब से इंक्रीज होता है। 2 गुना करना है तो 20 टर्न है तो आपको 40 टर्न करना होगा, 3 गुना करना है तो 60 टर्न करना होगा, 4 गुना करना है तो 80 टर्न सेकेंडरी वाइंडिंग में चाहिए हमको, 5 गुना का तो आप देख ही रहे हैं यहाँ पे 100 टर्न्स। इसी तरह से 6 गुना के लिए, तो ये जो सीरीज़ है इसी तरीके से हम लोग किसी भी ट्रांसफार्मर में अपने हिसाब से वाइंडिंग्स को ऑपरेट कर सकते हैं और वोल्टेज को इंक्रीज कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, अ जैवलिन और a shot put thrown by an athlete moving along a curved path, curved path में मूव कर रहा है, poses which type of motion. एक घुमावदार रास्ते पर चलते हुए एक एथलीट द्वारा फेंके गए भाला या शॉटपुट में किस प्रकार की गति होती है?
इसका आंसर है कर्विलिनियर मोशन। तो कर्विलिनियर मोशन वो मोशन है जिसमें कोई भी ऑब्जेक्ट किसी कर्व, फिक्स्ड कर्व में घूमेगा तो उसे हम कर्विलिनियर मोशन कहेंगे। जैसा आप पिक्चर में यहाँ पे देख रहे होंगे कि ये एक फिक्स्ड जो ये डंडा है लंबा सा, और जो ये सर्कल घूम रहा है ये क्या कर रहा है, इसको एक फिक्स्ड कर्व में घुमा रहा, फिक्स्ड कर्व के पाथ में घुमा रहा, तो कर्व पाथ को फॉलो करता है। ये सर्कुलर मोशन इसे आप नहीं कह सकते हैं क्योंकि ये टोटल सर्कल नहीं होता है, ये सर्कुलर मोशन का पार्ट होता है, ये किसी कर्व में घूमता है, यानी कि एक एंगल बना के कर्व में घूमेगा। तो जैसा आप यहाँ देख रहे होंगे ये कर्व बना रहा है, और ये जो हमारा झूला है जो कि कर्व में बना हुआ है, जैसा आप देख रहे होंगे ये टोटली जो है कर्विलिनियर मोशन को फॉलो करता है। या हम स्विंग करते हैं, जो आगे पीछे हम लोग झूला झूलते हैं, वो भी कर्विलिनियर मोशन उसे आप कह सकते हैं। और जो हम लोग नाव में जो झूला झूलते हैं, मेलों में जो झूला लगाया जाता है, नाव जो आगे पीछे जाता है, वो भी एक फिक्स्ड कर्व में ही घूमता है, उसका फिक्स कर्व जो है, पाथ जो है फिक्स्ड होता है, तो वो जो कर्व बनाता है आगे पीछे जाके वो भी है कर्विलिनियर मोशन। तो जैसा आपके देख रहे होंगे कि प्रोजेक्टाइल मोशन, आप सोच रहे होंगे क्या होगा, प्रोजेक्टाइल मोशन जो है इसे हम लोग प्रोजेक्टाइल मोशन नहीं कह सकते हैं क्योंकि प्रोजेक्टाइल मोशन को फेंकने के लिए एक एंगल चाहिए होता है। तो शॉटपुट और अगर जैवलिन थ्रो की बात की जाए तो ये भी प्रोजेक्टाइल मोशन का एक रूप है, तो ये कर्विलिनियर मोशन भी है और प्रोजेक्टाइल मोशन भी इसे आप कह सकते हैं। अगला क्वेश्चन जो है, which of the following illustration is an example of non uniform motion. निम्नलिखित में से कौन सा उदाहरण असमान गति का उदाहरण है? इसका आंसर है free falling stone under action of gravity. जैसा कि आप ऑप्शंस देख रहे होंगे तो movement of hands of watches, यानी कि घड़ी की जो सुइयां होती हैं उसका पाथ फिक्स्ड होता है, यानी कि अगर उसको एक पॉइंट घसकना है तो वो एक ही पॉइंट घसकेगा, उसका पाथ फिक्स्ड होता है, फिक्स्ड इंटरवल में फिक्स्ड मोशन करता है, तो वो यूनिफॉर्म मोशन है। Movement of earth about its axis, अपने एक्सिस में जो अर्थ घूमता है वो भी हमारा यूनिफॉर्म मोशन है क्योंकि वो फिक्स्ड टाइम में फिक्स्ड इक्वल रोटेशन करता है। और जो है movement of earth around the sun, ये भी फिक्स्ड है, तो ये भी यूनिफॉर्म मोशन है। तो फ्री फॉलिंग स्टोन जो है, जब कोई पत्थर को आप ऊंचाई से गिराते हैं तो गिराने समय क्या होता है, जब ग्रेविटी अपनी फोर्स लगाती है उस ऑब्जेक्ट पे तो बहुत तेजी से गिरता है, यानी कि एट अ पॉइंट, किसी भी पॉइंट पे आप देखिए तो वेलोसिटी उसकी सेम नहीं होगी, हर पॉइंट पे वो एक्सिलरेट होता है, वेलोसिटी बढ़ती है, इसीलिए ये नॉन यूनिफॉर्म मोशन है। तो यूनिफॉर्म मोशन क्या होता है, फिक्स्ड टाइम इंटरवल में फिक्स्ड स्पीड होती है, एक्सिलरेट नहीं करती है, उसकी वेलोसिटी सेम होगी हर इंटरवल पे। आप जैसा देख रहे होंगे यहाँ पे आपको पिक्चर में दिखाया जा रहा है। और जो नॉन यूनिफॉर्म मोशन होता है उसका हर इंटरवल में वेलोसिटी चेंज होगा, यानी कि वो ऑब्जेक्ट एक्सिलरेट कर रहा है।
अगला क्वेश्चन है ऑन शेकिंग और गिविंग अ जर्क, जब हम झटका देते हैं to the branches of a tree the fruit fall down, फल गिर जाता है। This happen due to which of the following phenomena. पेड़ की डालियों को हिलाने या झटका देने पर फल नीचे गिर जाता है, यह निम्नलिखित में से किस घटना के कारण होता है? इसका आंसर है इनर्शिया ऑफ रेस्ट। तो इनर्शिया क्या होता है बच्चों? इनर्शिया बॉडी की वो कैपेबिलिटी होती है, वो कैपेसिटी होती है जिसे अपने वो स्टेट ऑफ मोशन को चेंज करना नहीं चाहती है। तो जब अपने स्टेट ऑफ मोशन को वो चेंज नहीं करना चाहेगी तब उसमें जर्क लगेगा, झटका लगेगा। अगला क्वेश्चन है the value of universal gravitational constant was first of all experimentally determined by which physicist? Universal gravitational constant का मान सबसे पहले किस भौतिक विज्ञानी द्वारा प्रयोगात्मक रूप से निर्धारित किया गया था? इसका आंसर है हेनरी कैवेंडिश। तो हेनरी कैवेंडिश ने पहली बार एक्सपेरिमेंटली ग्रेविटेशनल कांस्टेंट जो जी है उसका वैल्यू दिया था। तो जो ये ग्रेविटेशनल कांस्टेंट आता है, क्योंकि उसमें फॉर्मूला में जो है एफ इज प्रोपोर्शनल टू लिखा जाता है M one into M two upon R square, तो प्रोपोर्शनलिटी हटाएंगे तो ग्रेविटेशनल कांस्टेंट आएगा। अगला क्वेश्चन है which of the following statement is false with respect to the mass of a body. किसी पिंड के द्रव्यमान के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? इसका आंसर है mass is a vector quantity. जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मास जो है वो क्वालिटी है, वो यूनिट है जो कि हर जगह सेम होता है। जैसा कि मैंने आपको यहाँ बताया है कि मास जो है कभी भी किसी ऑब्जेक्ट का जीरो नहीं हो सकता है। आप उसे अर्थ पे रखिए किसी ऑब्जेक्ट को, या मून पे लेके जाइए, या किसी भी प्लानट पे लेके जाइए, किसी भी प्लेस पे लेके जाइए, मास कभी जीरो नहीं होगा। जो मास हमारा अर्थ पे है वो हर जगह होगा। बट वेट क्या है? वेट जो है वो स्पेस में जीरो हो सकता है, कैन बी जीरो, और डिपेंड करता है कि ग्रेविटी लग रहा है कि नहीं लग रहा है। तो जो हमारा अर्थ में वेट है, जो हमें वेट मेजर करते हैं, वो उसमें ग्रेविटेशनल फोर्स भी इंक्लूड होता है, यानी कि डब्ल्यू का जो फॉर्मूला होता है एम इंटू जी, तो mass into gravity due to acceleration due to gravity का मल्टीप्लाई करके जो आता है वो हमारा वेट होता है। तो मास जो है वो कांस्टेंट होता है ऑल ओवर द यूनिवर्स, कहीं भी आप जाइए, और वेट जो है डिफर करता है। अगला क्वेश्चन है the bullet fired from a gun Possess which form of energy that can pierce a target? बंदूक से चलाई गई गोली में किस प्रकार की ऊर्जा होती है जो लक्ष्य को भेद सकती है? इसका आंसर है काइनेटिक एनर्जी। तो जब बुलेट को फायर किया जाता है तो बुलेट एक बहुत ही कॉम्पैक्ट जगह पर पैक होता है, तो अचानक से जब उसमें फोर्स लगता है, जर्क लगता है, यानी कि उसमें मूवमेंट जब आ जाएगा तो half M V square kinetic energy का फॉर्मूला होता है। तो एक बहुत ही बड़े फोर्स के साथ बुलेट को फोर्स किया जाता है तो उसमें मोशन आएगा तो वो बहुत तेज़ी से बढ़ेगा आगे, तो काइनेटिक एनर्जी वो अपने अंदर भर लेता है और टारगेट पे हिट करता है। तो जो कंजर्वेटिव फोर्स है हमारा ग्रेविटेशनल फोर्स, उसके अंदर काइनेटिक एनर्जी जो है वो ज़्यादा हो जाता है उसमें। जो ग्रेविटेशनल, जब भी पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी की हम लोग बात करते हैं तो कंजर्वेटिव फोर्स के अंडर ही बात करते हैं, क्योंकि ये पूरा जो जिस इन्वायरमेंट में हम लोग रहते हैं अर्थ के, वहाँ पे ग्रेविटेशनल फोर्स लगता है। तो ग्रेविटेशनल फोर्स यानी कंजर्वेटिव फोर्स के अंदर जब काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी की हम लोग बात करेंगे तो दोनों की वैल्यू जो है एक टाइम पे अलग-अलग होगी, लेकिन जब दोनों को हम ऐड करेंगे तो वो हमेशा कांस्टेंट होगी। जैसा कि आप यहाँ देख रहे होंगे, जब साइकिलिस्ट पहाड़ पे चढ़ रहा है तो चढ़ते वक्त जब वो ज़मीन पे है तो वो पोटेंशियल एनर्जी उसकी वहाँ पे जीरो है, क्योंकि पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला होता है एम जी एच। तो हाइट जब जीरो होगी तो पोटेंशियल एनर्जी जीरो होगी, वो टोटली अपने अंदर काइनेटिक एनर्जी को भर लिया है। तो जैसे ही वो पहाड़ को चढ़ेगा और एक हाइट पे पहुंच जाएगा तो काइनेटिक एनर्जी घटेगी धीरे धीरे और पोटेंशियल एनर्जी अपने रूप में आएगी। जैसे ही वो मोशन में आने लगेगा तो काइनेटिक एनर्जी जो है वो वैल्यू धीरे धीरे जीरो से इंक्रीज होने लगेगा और पोटेंशियल एनर्जी धीरे धीरे बढ़ना चालू होगा, काइनेटिक एनर्जी घटना चालू होगा। तो काइनेटिक एनर्जी जो है किसी हाइट पे जाके जीरो हो जाएगी जब वो रेस्ट पे आ जाएगा, और क्योंकि हाफ एम we square तो वेलोसिटी जीरो, तो काइनेटिक एनर्जी जीरो। और जब ये एक हाइट पे पहुंच गया तो वहाँ पे हाइट पे पहुंचने के बाद अपने अंदर टोटली पोटेंशियल एनर्जी को लिया हुआ है, तो जैसे ही वहाँ से उतरना चालू करेगा तो धीरे धीरे हाइट डिक्रीज होगा तो पोटेंशियल एनर्जी डिक्रीज होगा, मोशन बढ़ेगा तो काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज होगा। तो जब ये बाहर नि-, नि-, पहाड़ से नीचे उतरेगा तो पोटेंशियल एनर्जी घटेगा और काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगा। बच्चों आप लोगों को बहुत ही अच्छे समझ में आ गया होगा कि काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी में क्या डिफरेंस है। अगला क्वेश्चन है, needle of the iron swims on the surface of water when it keeps gently, आराम से जब रखा जाए, this happen because of which of the following factor. लोहे की सुई पानी की सतह पे तैरती है जब इसे धीरे से रखा जाता है, यह निम्नलिखित में से किस कारक के कारण होता है? तो धीरे से रखेंगे तभी फ्लोट होगा, अचानक किसी फोर्स से ताकत से फेंक देंगे तब वो फ्लोट नहीं होगा।
इसका आंसर है सरफेस टेंशन। तो सरफेस टेंशन क्या होता है बच्चों? सरफेस टेंशन वो टेंशन होता है, ये एक तरह से फोर्स आप लोग कह सकते हैं, वो बल होता है जो कि लिक्विड में पाया जाता है। कोई भी लिक्विड, ये सॉलिड में नहीं पाया जाएगा या गैस में नहीं पाया सरफेस टेंशन, ये लिक्विड में लगता है। ये वो फोर्स होता है जो लिक्विड अपने मॉलिक्यूल्स पर लगाता है आपस में, ताकि अपने एरिया को वो डिक्रीज कर सके। जब आप कभी भी वाटर को ड्रॉपलेट्स के रूप में गिराएंगे तो आपने ये ऑब्जर्व किया होगा कि जो वाटर ड्रॉपलेट है वो सर्कुलर फॉर्म ले लेता है। पहले तो वो लंबा होता है, पर जैसे ही वो गिरेगा वो सर्कुलर शेप ले लेगा। तो सर्कुलर शेप वो क्यों ले लेता है? अपने सरफेस टेंशन के वजह से। जैसा कि आपने देखा होगा कि जैसे ही या पेंट ब्रश हो गया या फिर टूथपेस्ट हो गया, पहले जब आप उसे सूखा होता है तो आप बहुत ही फैला हुआ होता है, तो जैसे ही आप उसे वाटर में डुबाएंगे, पानी में डुबाएंगे तो वो चिपक जाते हैं। तो चिपकते किस वजह से हैं? सरफेस टेंशन की वजह से चिपकते हैं। बाल हो गया, जब आप नहा के निकलते हैं, अपने बालों को जब झाड़ते हैं तब वो गीला होता है तो चिपका हुआ होता है, तो आप उसे ड्राई करते हैं हेयर ड्राई से। लड़कियां भी ये काम करती हैं, चाहे वो कपड़े से झाड़ लेती हैं या फिर कपड़ा लपेट लेती हैं ताकि पानी सूख जाए, ताकि वो लहरा सकें। लहराने के लिए तो और जो है हेयर ड्रायर का इस्तेमाल करती हैं ताकि बालों के पानी को सुखाया जा सके, क्योंकि वो लड़कियों को बाल फैलाने में बहुत ही मज़ा आता है। बाल फैलता है तो उनका लुक बनता है। तो बाल फैलाने के लिए वाटर का कंटेंट जो है उसे कम करना होता है, क्योंकि वाटर सरफेस टेंशन की वजह से चीज़ों को आपस में चिपका देता है, बालों को चिपका देता है, या ब्रश जो है आपस में चिपक जाते हैं। तो किसी भी लिक्विड में जब आप ब्रश को डालेंगे या किसी भी ऑब्जेक्ट को डालेंगे तो उसका जो एरिया है वो कम होने की कोशिश करेगा, तो वो चिपक जाएंगे आपस में। तो ये सरफेस टेंशन की वजह से होता है। तो जब आप निडल को, सुई को आराम से पानी में रखेंगे तो वो तैरेगी। तो क्यों तैरती है? क्योंकि जो वाटर का सरफेस टेंशन होता है वो उस पर फोर्स लगाता है, बल लगाता है अपना, और जो सुई में फोर्स लगता है वो ग्रेविटेशनल फोर्स वो जो लगता है वो बैलेंस हो जाता है, इस वजह से वो फ्लोट हो जाता है। अगर ग्रेविटेशनल फोर्स ज़्यादा होगा, सरफेस टेंशन फोर्स कम होगा, तो जो है लिक्विड जो भी ऑब्जेक्ट आप पानी में रखेंगे वो डूब जाएगा। इसीलिए कोई भी मॉस्किटो या फ्लाई जो पानी पे तैरती है, आपने देखे होंगे पानी में तैरते हैं, जब मकड़ी हो गया या कोई भी कीड़ा हो गया, मक्खी हो गया या मच्छर हो गया, पानी में तैरते हुए देखा होगा आपने उनको। तो ये सरफेस टेंशन के वजह से ही तैरते हैं उन लोग। अब अगर बड़े ऑब्जेक्ट्स की आप लोग बात करें तो वहाँ पे सरफेस टेंशन आप लोग नहीं लगा सकते, वहाँ पे आर्किमिडीज प्रिंसिपल काम करता है। छोटे ऑब्जेक्ट्स पे सरफेस टेंशन काम करता है। अगला क्वेश्चन है, what will happen to the object if the density of the object is less than the density of the water. यदि वस्तु का घनत्व पानी के घनत्व से कम हो तो वस्तु का क्या होगा?
इसका आंसर है object will float on the surface of water, यानी कि तैरेगा। तो डेंसिटी क्या होता है बच्चों? डेंसिटी का फॉर्मूला होता है मास अपॉन वॉल्यूम, यानी कि जो भी मास है ऑब्जेक्ट का उसके वॉल्यूम से डिवाइड कर दीजिए। तो वॉल्यूम का मतलब होता है कोई भी ऑब्जेक्ट जो स्पेस ऑक्यूपाई करता है उसे हम लोग वॉल्यूम कहते हैं। इसे क्यूबिक सेंटीमीटर, क्यूबिक मीटर में नापा जाता है। तो वॉल्यूम क्या होता है? कोई भी ऑब्जेक्ट जो स्पेस वो ऑक्यूपाई करता है, जो भी स्पेस ऑक्यूपाई करता है उसे हम लोग वॉल्यूम कहते हैं। तो डेंसिटी निकालने के लिए किसी भी ऑब्जेक्ट का मास अपॉन वॉल्यूम कर देंगे तो उसकी डेंसिटी निकल जाएगी। तो जब वाटर की डेंसिटी से किसी भी ऑब्जेक्ट का डेंसिटी कम होगा तो वो ऑब्जेक्ट जो है वाटर में फ्लोट करेगा। यही आर्किमिडीज का प्रिंसिपल है, यानी कि जब कोई ऑब्जेक्ट पानी में फ्लो करता है, फ्लोट करता है, तब वो अपने बराबर के मास या अपने बराबर के वॉल्यूम के वाटर को हटाता है। जैसे कि आप तैरते हैं पानी में तो क्या करते हैं, हाथ पैर मारते हैं। तो हाथ पैर मारते हैं यानी कि जितना आपका मास है उतना वाटर आप डिस्प्लेस कर रहे हैं, हटा रहे हैं सामने से, तभी आप यानी कि डेंसिटी को कम कर रहे हैं अपने आप। तो जब आपकी डेंसिटी कम हो जाएगी वाटर से, तब क्या होगा कि आप तैरने लगेंगे। इसी तरीके से कोई भी बड़ी ऑब्जेक्ट जैसे जहाज हो गया, बोट हो गया, जो तैरते हैं पानी में, वो अपने मास के बराबर वाटर को डिस्प्लेस करते हैं। उतना ही जितना वॉल्यूम है उनका, उतना वॉल्यूम बराबर वो डिस्प्लेस करेंगे तो डेंसिटी उसकी कम हो जाएगी वाटर से, तब वो फ्लोट करने लगेंगे। यही रूल जो है बड़े ऑब्जेक्ट्स पे लगता है, जिसकी वजह से ऑब्जेक्ट्स फ्लोट करते हैं। तो डेंसिटी का फॉर्मूला आप लोग नहीं भूलिएगा, मास अपॉन वॉल्यूम। कोई भी ऑब्जेक्ट का अगर डेंसिटी आपको निकालना है तो उसके मास से उसके वॉल्यूम से डिवाइड कर दीजिए, उसकी डेंसिटी निकल जाएगी। तो डेंसिटी कभी भी वाटर से जब कम होगा, यानी कि लिक्विड जो होता है उसकी डेंसिटी, कोई भी ऑब्जेक्ट उसमें फ्लोट कर रहा है इसका मतलब कम है, तो डेंसिटी कम होगी तभी लिक्विड में वो फ्लो करेगा। अगला क्वेश्चन है, what will be the angle between the gravitational force and the displacement when stone is thrown upward? किसी पत्थर को ऊपर की ओर फेंकने पर गुरुत्वाकर्षण बल और विस्थापन के बीच का कोण क्या होगा? इसका आंसर है 180 डिग्री। तो 180 डिग्री कैसे होगा कि जब आप स्टोन को फेंकेंगे ऊपर की तरफ तो ग्रेविटेशनल फोर्स हमेशा नीचे की तरफ लगता है, क्योंकि जो अर्थ है जब वो किसी ऑब्जेक्ट पे ग्रेविटेशनल फोर्स लगाता है, यानी कि अर्थ जो है अपने सेंटर की तरफ खींचना चाहता है, अपनी ओर खींचता है, तो ये ग्रेविटेशनल फोर्स जो है वो हमेशा डाउनवर्ड फोर्स होता है, हमेशा नीचे की तरफ लगेगा। तो जब आप ऑब्जेक्ट को फेंकेंगे तो फेंकने पे ऊपर की तरफ डिस्प्लेस हो रहा है, तो डिस्प्लेसमेंट जो है वो अपवर्ड है और जो ग्रेविटेशनल फोर्स है वो डाउनवर्ड है, तो दोनों के बीच का जो एंगल है वो क्या है, 180 डिग्री। अगर आपसे पूछा जाता कि अगर हम किसी ऑब्जेक्ट को किसी हाइट से गिरा रहे हैं तब दोनों के बीच का एंगल क्या होगा, तो ग्रेविटेशनल फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के बीच का जो एंगल होगा वो 0 डिग्री होगा, क्योंकि गिराने पे डिस्प्लेसमेंट नीचे की तरफ हो रहा है, तो जो डायरेक्शन है डिस्प्लेसमेंट का वो डाउनवर्ड है और ग्रेविटेशनल फोर्स जो है वो भी डाउनवर्ड है, तो दोनों के बीच का जो एंगल है वो 0 डिग्री है। तो किसी ऑब्जेक्ट को ऊपर की तरफ फेंकने पे जो एंगल है दोनों के बीच का वो 180 डिग्री है, और जब कोई ऑब्जेक्ट किसी हाइट से गिरता है तो उसमें जो डिस्प्लेसमेंट और ग्रेविटेशनल फोर्स का एंगल है वो 180 डिग्री होगा। अगला क्वेश्चन है, the quality और a tone of a musical sound produced by a string instrument depends upon which of the following factor. तार वाले वाद्य यंत्र द्वारा निर्मित संगीत ध्वनि की गुणवत्ता या स्वर निम्नलिखित में से किस कारक पर निर्भर करता है? इसका आंसर है वेव फॉर्म। तो वेव फॉर्म जो होते हैं, यानी कि जब साउंड वेव्स में, वेव्स के फॉर्म में निकलते हैं, तो साउंड वेव जो होता है, जब हम इंस्ट्रूमेंट के द्वारा, स्ट्रिंग के द्वारा किसी इंस्ट्रूमेंट को बजाते हैं तो उसमें वेव फॉर्म्स यानी कि वेवलेंथ को चेंज करते हैं। तो वेवलेंथ चेंज करेंगे, फ्रीक्वेंसी बढ़ाएंगे तो उसकी स्वर उतनी ही मधुर आएगी। तो वेव फॉर्म बदलने से क्या होता है कि जो साउंड आता है इंस्ट्रूमेंट से वो बहुत ही अच्छा आता है, यानी कि सुर अच्छा लगता है। तो जो ये हमारा साउंड वेव है ये लॉन्गिट्यूडनल वेव है। अगला क्वेश्चन है, person who is suffering from color blindness cannot distinguish between which two color. वर्णांधता से पीड़ित व्यक्ति किन दो रंगों से भेद नहीं कर सकता? इसका आंसर है रेड एंड ग्रीन। तो रेड एंड ग्रीन के बीच में डिस्टिंग्विश करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। जब कि जिसी किसी को भी कलर ब्लाइंडनेस हो जाएगा तो कलर ब्लाइंडनेस का मतलब है कि दो कलर में वो डिफरेंस नहीं कर पाते हैं। जो उनका विजन होता है, रेड और ग्रीन जो है आपस में मिक्स हो जाते हैं कलर। तो जब उनको रेड कलर दिखाया जाए या ग्रीन कलर साथ में दिखाया जाएगा तो वो दोनों के बीच में अंतर पता नहीं कर पाएंगे, दोनों उसको एक ही तरह का दिखेगा। तो बहुत तरह के टेस्ट किए जाते हैं। 38 इमेजेस आपको यहाँ पे दिख रहे होंगे। तो हर तरह के टेस्ट किए जाते हैं ताकि हम आंखों में जो भी कमी है उसको पता कर सके। उसमें जो है दूर की नज़र कमज़ोर है कि पास की नज़र कमज़ोर है, यानी कि माइटोपिया है कि हाइपरमाइटोपिया है, कि प्रेस बायोपिया है, यानी कि पास और दूर की दोनों कमज़ोर है, कि कलर ब्लाइंडनेस है।
इन सब के लिए 38 इमेजेस आपको यहाँ दिखाए जा रहे हैं, जो कि फुल टेस्ट होता है आँखों का, जिसके ज़रिए से हम किसी भी पेशेंट या किसी भी व्यक्ति का ये पता कर सकते हैं कि आँखों में क्या कमी है, उसके अंदर कलर ब्लाइंडनेस है कि मायोपिया है कि हाइपरमेट्रोपिया है या प्रेसबायोपिया है। अगला क्वेश्चन है, a galvanometer can be converted into voltmeter by connecting dash. एक गैल्वेनोमीटर को डैश जोड़कर वोल्टमीटर में बदला जा सकता है। इसका आंसर है high resistance in a series. तो जब हम कोई भी गैल्वेनोमीटर में हाई रेसिस्टेंस को ऐड कर देंगे तो वो क्या होगा कि वोल्टमीटर में कन्वर्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है, kinetic energy of an object और particle depend upon which of the following factor. किसी वस्तु या कण की गतिज ऊर्जा निम्नलिखित में से किस कारक पर निर्भर करती है? इसका आंसर है बोथ ए एंड बी, यानी कि velocity of the moving body and mass of the moving body दोनों पे डिपेंड करेगा, क्योंकि काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला आप सभी जानते होंगे हाफ एम वी स्क्वायर होता है। तो मास और वेलोसिटी दोनों पे डिपेंड करेगा। अगर मास बढ़ेगा तो काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज होगा, वेलोसिटी भी बढ़ेगा तो काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज होगा, इंक्रीज होगा। अगला क्वेश्चन है, which of the following law validate the statement that current flowing through a conductor between two points is directly proportional to the voltage across the two points? निम्नलिखित में से कौन सा कानून इस कथन को मान्य करता है कि दो बिंदु के बीच एक कंडक्टर के माध्यम से बहने वाली धारा दो बिंदुओं में वोल्टेज के सीधे अनुपातिक होता है? इसका आंसर है ओम्स लॉ। तो ओम्स लॉ ने क्या बताया था कि जब कंडक्टर यानी कि किसी भी कंडक्टर में जब करंट फ्लो होगा तो किसी भी दो पॉइंट के बीच में जो वोल्टेज है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा करंट के। तो वो कांस्टेंट टेम्परेचर पे उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था, इसका आप लोग ध्यान रखिएगा। तो कांस्टेंट टेम्परेचर पे जो वोल्टेज है, किसी भी दो पॉइंट के बीच का जो वोल्टेज डिफरेंस है वो करंट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। तो V is directly proportional to R, sorry I, और जो प्रोपोर्शनलिटी हटाते हैं यानी कि V is equal to, तो प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट जो है वहां पे R आ जाएगा यानी कि रेसिस्टेंस। अगला क्वेश्चन है, the moment of inertia does not depend upon which of the following factor. जड़ता या क्षण निम्नलिखित में से किस कारक पर निर्भर नहीं करता है?
इसका आंसर है एंगुलर वेलोसिटी। तो एंगुलर वेलोसिटी पे डिपेंड नहीं करता है मोमेंट ऑफ इनर्शिया। जिस तरीके से इनर्शिया जो है वो वेलोसिटी पे डिपेंड नहीं करता है, वो फोर्स के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, उसी तरीके से जब कोई ऑब्जेक्ट सर्कुलर मोशन करती है, अपने एक्सिस के अराउंड घूमता है, तब वो जो है एंगुलर वेलोसिटी पे फर्क नहीं पड़ता, यानी कि एंगुलर वेलोसिटी पे डिपेंड नहीं करता है मोमेंट ऑफ इनर्शिया। तो जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया का फॉर्मूला होता है, जब एक केटली घूम रही है तो मास एम आई आर आई का स्क्वायर, यानी कि एम आई आर आई का स्क्वायर सिग्मा के साथ आई जो है वेरी करेगा वन से लेकर इन्फिनिटी तक। और जो सर्कुलर ऑब्जेक्ट है यानी कि कोई स्फीयर है तो उसका हाफ एम आर स्क्वायर, और अगर कोई स्फीयर है तो उसका two by five M R square, और कोई रॉड है तो उसका one by twelve M I square होता है, जो कि सबका अलग अलग ये फॉर्मूला है। तो ये अगर बीच के यानी कि सेंटर के अलोंग लेंगे तो वन बाई ट्वेल्व होगा, और अगर किसी एंड के अलोंग लेंगे तो one by three M I square होगा। इसी तरीके से अगर ये स्फीयर की बात करें हम लोग तो सेंटर के अलोंग लेंगे तो two by five M R square होगा, अगर थोड़ा सा हम लोग सेंटर से चेंज कर दें तो two by three M R square होगा। तो हर एक एक्सिस, जिस एक्सिस पे आप घुमाना चाहते हैं या जिस डायरेक्शन में घुमाना चाहते हैं उस पर डिपेंड करता है, उसी तरीके से मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकलेगा। तो हर एक एक्सिस का अपना एक मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है। जैसे पंखा घूम रहा होता है तो पंखा को जब अचानक से आप बंद करते हैं तो वो अचानक से रेस्ट में नहीं आता, जैसे आप स्विच ऑफ करोगे वैसे अचानक से रेस्ट में नहीं आएगा। तो वो मोमेंट ऑफ इनर्शिया की वजह से होता है, यानी कि वो किसी भी चेंज को जिस स्पीड से घूम रहा है तो उस चेंज को रेसिस्ट करेगा। वो नहीं चाहेगा कि मेरा स्पीड बढ़े या मेरा स्पीड घटे, हम लगातार इसी स्पीड में घूमता घूमते रहें। अगला क्वेश्चन है, What is the nature of waves produced on the surface of water when a stone is thrown in the calm water of a pond? जब किसी तालाब के शांत जलधारा में पत्थर फेंकने पर जल की सतह पर उत्पन्न होने वाली तरंगों की प्रकृति क्या होती है? इसका आंसर है ट्रांसवर्स वेव्स आर प्रोड्यूस्ड। तो जब आप किसी भी शांत पानी में जहाँ पे ठहराव पानी होता है वहाँ पे पत्थर फेंकते हैं तो जो आप तरंग देखते हैं एक कॉन्सेंट्रिक सर्कल फॉर्म होता है। तो जो वेव्स फॉर्म होते हैं वो ट्रांसवर्स वेव होते हैं जो कि फैलता है, एक्सटेंड होता है। अगला क्वेश्चन है, which of the following device is used for measuring the wavelength of X rays. निम्नलिखित में से किस उपकरण का उपयोग एक्स किरणों की तरंग दैर्ध्य मापने के लिए किया जाता है?
इसका आंसर है ब्रैग स्पेक्ट्रोमीटर। तो जो ब्रैग स्पेक्ट्रोमीटर है उसका हम लोग इस्तेमाल करते हैं, जो एक्सरेज होते हैं, जो भी एक्सरेज यानी कि एक्स नामक जो किरणें निकलती हैं उसके वेवलेंथ को नापने के लिए हम लोग ब्रैग स्पेक्ट्रोमीटर का इस्तेमाल करते हैं। जैसा आप यहाँ देख रहे होंगे कि ब्रैग स्पेक्ट्रोमीटर जो बनाया हुआ है ये एक्सरे ट्यूब है जो कि मैच फिल्टर यहाँ पे दिया गया और ये जो एक्सरे आ रहा है ये डिटेक्ट करता है और ये क्रिस्टल के फॉर्म में हमें वेवलेंथ को दे देता है, जैसा आप पिक्चर में देख रहे होंगे। सारे क्वेश्चंस को आपने बहुत ही अच्छे से कर लिया होगा, सभी बच्चों ने क्वेश्चंस को अच्छे से अटेम्प्ट किया होगा और बहुत से बच्चों ने सही जवाब दिया होगा, मुझे ये उम्मीद है। सारे फैक्ट्स मैंने बहुत ही अच्छे से आप लोग को समझाया है, तो कंटिन्यूअस रिवीजन करना है और फैक्ट्स भी हम लोग को समझते चलना है। इन सब के आप नोट्स बना लीजिए या हमारे पीडीएफ को फॉलो कीजिए। पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहता है। Thank you for watching my video. इस वीडियो से रिलेटेड आपको का कोई भी डाउट हो तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स या टेलीग्राम चैनल पे पूछ सकते हैं। मिलते हैं इस सीरीज के नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।